Hello and welcome to Mint Talk India. हम पढ़ रहे थे आपके NCERT Class 5 English का unit number 10 lesson Who will be Ningthou. हमने अपना पार्ट 1 वीडियो इस पेज पे ख़त्म किया था, जहाँ पे हमने पढ़ा था कि मणिपुर के कांगलेपाक के राजा और रानी अपना फ्यूचर किंग ढूंढने वाले हैं और अपना फ्यूचर किंग डिसाइड करने के लिए उन्होंने एक हॉर्स राइडिंग की रेस रखी, लेकिन जिसमें उनके तीनों बेटे सेम के सेम आए, कोई भी फर्स्ट नहीं आया। तो पढ़ते हैं हम आगे और देखते हैं क्या उन्होंने इन तीनों में से किसी एक को राजा बनाया फ्यूचर का, या फिर किसी और को बनाया, और किस बेसिस पे बनाया। एक अच्छे राजा में क्या-क्या क्वालिटीज मौजूद होंगे तभी वो राजा बन पाएगा। चलिए पढ़ते हैं और जानते हैं ये सवाल का answer. The Ningthou and Leima turned to their sons. राजा और रानी दोनों ने मिलकर अपने बेटों की तरफ गए और बोला, the Ningthou said, Sanajaoba, Sanayaima and Sanatomba, you have proved that, तुम तीनों ने ये साबित कर दिया, you all are fine horseman, कि तुम तीनों शानदार घुड़सवार हो, बहुत अच्छे घोड़े पे चढ़ के तुम लोग घोड़े को दौड़ा सकते हो। Do something different, कुछ अलग करके दिखाओ, each one of you, so that we can decide who will be the Tungi Ningthou. कुछ अलग करके दिखाओ, something different, each one of you, तुम तीनों ही कुछ ऐसा करके दिखाओ जिससे कि हम ये डिसाइड कर पाए, हम ये फैसला ले पाए कि कौन बनेगा तुंगी निंगदो, कौन बनेगा फ्यूचर किंग। सडनली, अचानक सना जाओबा ने क्या किया? सना जाओबा उनके eldest son, he mounted his horse. Mounted his horse मतलब घोड़े पे सवार हो जाना। घोड़े पे सवार होके क्या किया? He held his spear straight in front of him. Spear मतलब भाला। इस तरीके का वेपन आपने राजा महाराजाओं के हाथ में देखा होगा। सना जाओबा घोड़े पे चढ़ गया, अपने हाथ में उसने स्पीयर को उठा लिया और फिर ही लुक्ड अराउंड, अपने आसपास देखा। There was a hush among people. Hush होने का मतलब टू स्टॉप स्पीकिंग और मेकिंग अ नॉइस। जो लोग ऑडियंस में बैठे हुए थे अचानक से सब के सब चुप हो गए, साइलेंस हो गए। उन्होंने शोर मचाना बंद कर दिया ये देखने के लिए कि अरे ये क्या करने वाले हैं Sanajaoba. What is Sanajaoba the eldest son going to do? They thought to themselves, सब सोचने लगे। Sanajaoba then looked at the huge Khongnang, that is the banyan tree, standing majestically in the distance. Banyan tree कैसा था? बहुत ही बड़ा था, चौड़ा था, बहुत ही प्राउडली खड़ा था। Majestically means with impressive beauty और स्केल। बैनियन ट्री आपने अगर देखा है कितना बड़ा और कितना शानदार होता है, बिल्कुल प्राउडली खड़ा रहता है, ऐसा हमें लगता है देखने में। इतना बड़ा पेड़ तो शायद ही कोई होता है। तो ऐसी चीज़ को हम मैजेस्टिकली बोलते हैं कि जो हमें अपने ब्यूटी से, अपने साइज से, because the banyan tree was huge, बहुत ही बड़ा था, तो उसके साइज को देख के हम बहुत ही इम्प्रेस हो जाते कि अरे वाह कितना बड़ा है। तो वैसे ही बैनियन ट्री सना जाओबा को दिखाई दिया जो उसके सामने मैजेस्टिकली खड़ा था। He pierced the tree and jumped his horse right through it. Pierce means making a hole in something. तो जैसे गर्ल्स अपने कानों में बालियां पहनती है, कैसे कानों में एक छोटा सा होल बनाया जाता है, उस पे वो इयररिंग पहनती है। तो this is making a hole in the ear lobe, this is piercing of the ear. तो सना जौबा ने क्या किया, बड़े से बैनियन ट्री में उसने अपने भाले से अपने स्पीयर को उठा के जोर से मारा और बड़ा सा एक होल बना दिया। इतना बड़ा होल जिसमें से वो घोड़े पे चढ़ा और उसके ट्री के आर पार गुजर गया। He pierced the tree, tree को उसने बीच में से छेद कर डाला एंड जम्प्ड हिज हॉर्स, और अपने घोड़े को लेके जंप करके वो निकल गया राइट थ्रू इट, उस होल में से पार चला गया। Bravo bravo the people shouted, अरे वाह अरे वाह, सभी लोग चिल्लाने लगे। Thouro thouro, thouro thouro means in Manipuri, it means bravo bravo. And then fell silent, they all fell silent. फिर से सब लोग साइलेंट चले गए क्योंकि अब सेकेंड सन की बारी थी। Now it was the turn of the second son, Sana Yaima. सभी लोग सोचने लगे व्हाट वुड ही डू, अब सना येइमा क्या करेंगे। Sana Yaima too looked at the Khongnang. Sana Yaima ने सोचा मेरे बड़े भैया ने इस बड़े से बैनियन ट्री को बीच में से छेद कर डाला और उसके अंदर से निकल गया, मुझे तो इससे ज़्यादा ही बड़ा कुछ करना है। तो उन्होंने क्या किया, Sana Yaima too looked at the Khongnang and he mounted his horse, वो अपने घोड़े पे चढ़ गया। Then he too rode, rode है राइड का past tense, then he too rode towards the tree. अपने घोड़े पे बैठ के घोड़े को दौड़ाता दौड़ाता वो भी बैनियन ट्री की तरफ पहुंच गया। हार्डर एंड हार्डर, और जोर जोर से अपने घोड़े को दौड़ाता गया दौड़ाता गया। द पीपल वॉच क्लोज, और लोग एकदम नजदीक से आंखें बड़ी बड़ी करके उसकी तरफ देखने लगे। He urged his horse to jump, urged मतलब अपने घोड़े को जंप करने के लिए उन्होंने लगाम खींची, घोड़े की रस्सी को खींची। हायर एंड हायर, ऊपर छलांग लगा दी। द हॉर्स रोज, रोज है राइज का पास्ट टेंस, घोड़े ने ऊपर छलांग लगा दी। Until horse and the rider jumped clear over the huge tree. जब तक कि घोड़े ने और उस राइडर ने, राइडर कौन थे? जो घोड़े की सवारी करता है, राइडिंग करता है, सना येइमा और ये घोड़ा, ये दोनों मिलके जब तक दोनों ने जंप करके ट्री के ऊपर से पार चले गए and landed on the other side, और ट्री को पार करके दौड़ते दौड़ते इतना ऊंचा जंप छलांग लगाया कि घोड़े पे सवार होके सना येइमा बैनियन ट्री के ऊपर से जंप करके अदर साइड पहुंच गए। Other side in a wonderful motion, बहुत ही शानदार तरीके से उन्होंने जंप कर लिया। The people breathed in relief, लोगों ने चैन की सांस ली। ब्रेथ मतलब सांस ली, इन रिलीफ चैन की सांस, क्योंकि इतनी ऊंची छलांग अगर कोई लगाएगा सबकी सांस जैसे अटक जाएगी ना, सब सांस रोक के देखने लगेंगी, अरे ऐसा ना हो कि मैं सांस ले लूं और मैं कुछ इंपॉर्टेंट थिंग मिस कर दूं। लोग इतने एक्साइटमेंट में देख रहे थे सना येइमा को। एंड सेड इन यूनिसन, और सब मिल के बोले फैजई फैजई, that means wonderful wonderful, अरे वाह अरे वाह, ये तो और भी अच्छा है। And now it was the turn of the youngest son, सबसे छोटे वाले बेटे की बारी थी, सना तोम्बा की बारी थी। उन्होंने भी सोचा कि अब मैं तो इससे भी ज्यादा बड़ा कुछ करना चाहता हूँ। ही टू, उन्होंने भी रोड हिज हॉर्स, अपने घोड़े पे सवार होके राइडिंग शुरू की टुवर्ड्स द खोंगनांग, उस बैनियन ट्री की तरफ। And before anybody knew what was happening, और इसके पहले ही कोई और समझ पाता कि क्या हो रहा है, क्या करने वाला है ये। ही अप्रूटेड it, uprooted का मतलब पेड़ को उसके जड़ों से उखाड़ लेना। रूट कहाँ होता है? रूट होता है जमीन के नीचे, है ना। और अपरूट होने का क्या मतलब है? रूट्स को हम जमीन से अप कर देते हैं, अप, तब वो हो जाता है अपरूट हो जाना। किसी भी पेड़ को जमीन से उखाड़ लेना उसे अपरूट करना होता है। तो सना तोम्बा ने उस बड़े से बैनियन ट्री को जमीन से उखाड़ के निकाल लिया और लोग देख के हैरान हो गए। Triumphantly, now this is a new word, T R I tri, U M um, P H A N fan, T L Y tly. Triumphantly, triumphantly means in a way that shows great happiness और joy at a victory और अचीवमेंट। जब हम कोई बहुत बड़ी सी चीज़ पा लेते हैं, किसी जीत की खुशी या फिर कोई अचीवमेंट, ऐसा कोई चीज़ जो सभी नहीं कर पाते लेकिन मैंने कर लिया, तो मेरे चेहरे पे जो विक्ट्री का भाव आएगा, that is Triumphantly. He carried the tree to the Ningthou and Lima and laid it at their feet. अपने चेहरे पे विक्ट्री का भाव लेते हुए कि देखो मैंने तो सबसे बढ़िया काम कर लिया है। They craned their necks to see what was happening. Craned मतलब अपने गर्दन को आगे बढ़ा बढ़ा के देखने लगे कि अरे देखता हूँ देखता हूँ निंदो और लीमा किसे बना रहे हैं राजा। जो बहुत दूर बैठा है उसे कोई चीज़ नज़र नहीं आती है तो वो अपने गर्दन को कैसे बढ़ा लेता है ना, उसे कहते हैं दे क्रेन्ड देयर नेक। और ये क्रेन्ड शब्द आया कहाँ से? इस तरीके के आपने व्हीकल को देखा है क्रेन, इसमें एक बड़ा सा पार्ट मौजूद होता है जिससे कोई भी भारी सामान लेफ्ट टू राइट हिलाया जाता है। जब हम अपने गर्दन को भी इतना बड़ा कर लेते हैं लेफ्ट राइट देखने के लिए, तब हम बोलते हैं कि we are craning our neck. और सबको यही लग रहा था कि जो सबसे ज्यादा शक्तिशाली होगा शायद वही फ्यूचर राजा बने। The Ningthou and Lima were watching Sanatombi, that is their 5 years old daughter. राजा और रानी दूर से ही अपनी बेटी को देख रहे थे जो 5 साल की उनकी बेटी थी। She looked sad and lonely. वो दूसरे लोगों की तरह खुश नहीं हो रही थी, वो बहुत दुखी हो रही थी और अकेली महसूस कर रही थी। She stared at the Khongnang which lay dead by the throne. Sanatombi दुखी इसलिए हो रही थी क्योंकि वो स्टेयर करके घूर घूर के उस बैनियन ट्री की तरफ देख रही थी जो डेड पड़ा हुआ था। अब पेड़ पौधे की जान कब होती है? जब वो ज़मीन में अपने जड़ों से पकड़ के खड़े रहते हैं, और जब उन्हें उखाड़ के फेंक दिया जाता है तो पेड़ भी डेड हो जाते हैं, उनके पत्ते येलो हो जाते हैं, मुरझा जाते हैं, मर जाते हैं। तो वैसे ही जो खोंगनाग था, बैनियन ट्री था, वो भी तो मर गया था, उसे उसकी ज़मीन से उखाड़ के जो फेंक दिया था। The Khongnang was dead by the throne. Throne मतलब सिंहासन, सिंहासन के पास मरा हुआ पड़ा था। उसे कौन लेके आया था? सनातोम्बा लेके आया था। Birds flapped worriedly around searching for their homes in the tree. जो भी चिड़िया नेस्ट बना के उस बैनियन ट्री पे रहते थी, वो सारी चिड़ियां भी बहुत दुखी हो रही थी। दे फ्लैप्ड, फ्लैप्ड मतलब अपने पंखों को ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके फ्लैप करना, परेशान हो रही थी कि उनका घर कहाँ पे है। Sanatombi walked up to the Khongnang and whispered. Sanatombi धीरे धीरे बैनियन ट्री के पास गई और उसने धीरे से बोला। Whispered means to say very silently, कि हम जिससे बोल रहे हैं सिर्फ उसी को सुनाई दे, बाकी आसपास किसी और को ना सुनाई दे। उसने बहुत धीरे से बोला, the Khongnang is dead, it was hurt by the spear and now it is dead.
यह हमारा जो बैनियन ट्री है बेचारा ये मर चुका है। वो स्पीयर से, भाले से हर्ट हुआ था, उसे चोट भी लगी थी। एंड now, और अब ये मर चुका है। The people were all attention, attentive हो गए कि अचानक से क्या हो गया। The Ningthou stood up, राजा जी उठ के खड़े हो गए। He looked at the three boys, he looked at the little girl. उन्होंने अपने तीन लड़कों को देखा और उन्होंने अपनी छोटी सी बेटी को देखा। He turned to the people, Ningthou अपने जनता की तरफ मुड़े, अपनी प्रजा की तरफ मुड़े और बोला, if anybody is worthy of becoming the ruler, he said, it is little Sanatombi. अगर कोई राजा बनने के योग्य है तो वो है Sanatombi. It was she who told us to look at the soul of the Khongnang. इन चिड़ियों को जो नुकसान हुआ, जो पेन हुआ, उसके बारे में बताया। Sanatombi feels the pain of others. Sanatombi दूसरों के दर्द को खुद महसूस करती है, उसे समझती है। She feels the pain of the people, the animals, the birds, the trees. और इसीलिए राजा ने डिक्लेयर किया, ये अनाउंस किया, I declare Sanatombi the future Leima of Kangleipak. और इसीलिए सनातोम्बी ही जब बड़ी हो जाएगी फ्यूचर में वही कांगलेपाक की रानी बनेगी। तो यहाँ पे सब लोग साइलेंस हो गए, because Ningthou ने यही फैसला सुनाया था। अ साइलेंस फेल, क्योंकि उन्होंने ऐसा पहले कभी नहीं सुना था। हर एक राज्य का तो राजा होता है, किंग होता है, लेकिन रानी कभी राज करती है क्या? रानी कभी रूलर बन सकती है? सब लोग कंफ्यूज हो गए। तो यहाँ पे जानने वाली बात यह है कि एक अच्छे राजा में या फिर अच्छे रानी में क्या-क्या क्वालिटीज हो सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोग बोलते हैं कि राजा तो बहुत ही स्ट्रांग होता है, ब्रेव होता है, रॉयल होता है, जो बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली होता है वही राजा बन सकता है। लेकिन जो बहुत शक्तिशाली होगा वो अपने देश को दुश्मनों से बचाएगा। देश के जो मियाम होंगे, जो लोग होंगे देश में रहने वाले, उनकी देखभाल करने के लिए उस राजा में काइंडनेस होनी चाहिए। वो राजा केयरिंग होने चाहिए अपनी प्रजा के प्रति, तभी तो वो दूसरों की देखभाल कर पाएगा, उनके दर्द को महसूस कर पाएगा। कांगलेपाक के Ningthou और लीमा अपने animals, birds, trees and people इनसे बहुत प्यार करते थे। ये तो हमने फर्स्ट पेज में ही पढ़ा। तो जब इन्होंने देखा कि इनके तीनों बेटे ने उस बैनियन ट्री को मार डाला, लेकिन सिर्फ इनकी बेटी ही ऐसी थी जो उस मरे हुए बैनियन ट्री के दुख को समझ सकी, उस मरे हुए बैनियन ट्री की वजह से वो भी दुखी हो गई। और इसीलिए Ningthou ने और लीमा ने अपनी बेटी को फ्यूचर लीमा बनाना डिक्लेयर कर दिया।
Everyone turned to look at the little girl, their future queen. There she stood, all of five, like a small khongnag. वहां पे खड़ी थी बिल्कुल किसी छोटे से बैनियन ट्री की तरफ अपनी बाहों को फैला के। With birds flying all around her, और उसके चारों तरफ चिड़िया उड़ रही थी। They sat on her shoulders, चिड़िया उसके कंधों के ऊपर बैठे हुए थे, एंड ऑन हर हेड, और उसके सर के ऊपर बैठे हुए थे। She held out her hands full of grains. Sanatombi अपने हाथों में छोटे छोटे दाने लेके खड़ी थी। And the birds flapped about her pecking at the food, और छोटी छोटी चिड़िया उन दानों को चुग रही थी। पेकिंग मीन्स दानों को चुगना। A Lima is one who doesn't hurt anybody in the kingdom. और यही है मॉरल ऑफ द स्टोरी। एक असली राजा या फिर असली रानी वही हो सकती है जो अपने राज्य में किसी को भी हर्ट न करे, किसी को भी मारे नहीं, सबकी रक्षा करे, चाहे वो इंसान हो या चिड़िया हो, जानवर हो या पेड़ पौधे हो, सारे living things. And that is the moral of the story here. So here we have to learn one more moral, that is the second moral of the story. जब सनातोम्बी को फ्यूचर लीमा डिक्लेयर किया गया तो सभी लोग साइलेंस हो गए थे, क्योंकि सब लोगों ने यही सोचा था कि राजा तो कोई मेल होता है, जो बेटे होते हैं वही तो राजा बनते हैं। लेकिन कांगले पाक के जो Ningthou थे वो जेंडर बायज़म नहीं करते थे, दोनों ही जेंडर को इक्वल अपॉर्चुनिटी देते थे। इसीलिए उन्होंने इक्वल अपॉर्चुनिटी दिया ये साबित करने का कि तुम चारों में से ही जो सबसे ज़्यादा वर्दी होगा वही बनेगा कांगले पाक का फ्यूचर किंग या फिर क्वीन। तो सेकेंड मॉरल यही है कि हमें भी सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी देना चाहिए, इररेस्पेक्टिव ऑफ द जेंडर. जो सच्ची में योग्य होगा, लायक होगा, उसी को उसका सही हक मिलेगा। So that was the beautiful ending of the story. Hope you liked it. Let us see the new words one more time. Peace मतलब शांति, क्वाइट। वर्दी मतलब डिजर्व ऑफ समथिंग, किसी चीज के योग्य या लायक होना। कॉन्टेस्ट मतलब एक कंपटीशन। स्पीयर मतलब भाला, एक तरीके का वेपन। ट्रायम्फेंटली मतलब विक्टरियसली, एकदम शानदार जीत की खुशी जाहिर करना। We will meet very soon with our next video. Till then thank you very much and God bless you all.
Thanks for watching and do like, share, subscribe our channel Mint Talk India for more upcoming videos.